Hi students, welcome to GATE ACADEMY. कैसे हैं आप लोग? अभी लोड फ्लो एनालिसिस चल रहा है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे पहले भी तीन लेक्चर हो चुका है, शायद चार लेक्चर हो चुका है। तो आप लोग एक एक चीज देखिएगा, starting from Y bus construction, Y bus हम लोग कैसे बनाते हैं, फिर Z bus, fault analysis using Z bus, है ना, और डिफरेंट टाइप्स ऑफ बसेस पिछले लेक्चर में हम लोग देख चुके हैं, ठीक है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ बसेस जिसमें कि स्लैक बस, स्लैक बस का डेफिनेशन, स्लैक बस को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो इसके इसके लिए हम अच्छे से बताए हुए हैं पिछले लेक्चर में, तो आप लोग देखिएगा। फिर उसके बाद हम आइटरेशन क्या होता है उसका बेसिक चीज बताए हुए थे, आइटरेशन क्या होता है, लोड फ्लो एनालिसिस में कैसे यूज करते हैं, ये हम बताए हुए थे। फिर से हम एक बार रिवाइज करवा दे रहे हैं आपको। फिर से आज का टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे। आज के टॉपिक में हम लोग गॉस सीडल मेथड और Newton Raphson method. Newton Raphson method में आज तक, जैसे अब हम आपको बता रहे हैं, आज तक जो भी क्वेश्चन पूछा है ना Gauss Seidel plus Newton Raphson में, जो ये मेथड ऑफ एनालिसिस में बस साइज ऑफ जैकोबियन इंपॉर्टेंट होता है, जो कि न्यूटन रैप्सन में हम लोग पढ़ेंगे, करेक्ट है। लेकिन फिर भी गॉस सीडल मेथड हम लोग को पढ़ना जरूरी है फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। ऑल्दो क्रैश कोर्स है लेकिन पढ़ना तो पूरा ही है ना। तो देखो यहाँ पे क्या है आइटरेशन, ऑल्दो हम पिछले लेक्चर में बता चुके हैं, लेकिन एक मिनट के लिए फिर से आपको हम रिवाइज करते हैं। सपोज करो ये कोई बस है, करेक्ट है, ये कोई बस है और यहाँ पे P2 और Q2 लोड बस है, तो P और Q गिवन होगा, तो P2, P2 और Q2 गिवन है ना। तो हमको यहाँ पे V और डेल पता करना है by using iteration, by using iteration, ठीक है। तो अब ये V और डेल को पता करने के लिए अलग अलग मेथड होता है, जिसमें गॉस सीडल है, न्यूटन रैप्सन है, फास्ट डिकपल्ड है। तो फास्ट डिकपल्ड हम लोग नहीं पढ़ेंगे, नहीं पूछेगा आप लोगों से गेट में, ठीक है। पूछेगा बस गॉस सीडल और न्यूटन रैप्सन में साइज ऑफ जैकोबियन, लेकिन फिर से फिर भी हम लोग को डिटेल में थोड़ा देखना ही पड़ेगा, है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे गॉस सीडल मेथड, ठीक है, गॉस सीडल मेथड। और उससे पहले जो पिछले लेक्चर में हम आपको बताए हुए थे ना, जो न्यूटन रैप्सन का आइटरेशन मेथड हम बताए थे, जैसे कि सपोज करो, एक मिनट आप देख लो, सब समझ में आ जाएगा आप लोगों को। सपोज करो f x equal to zero कोई इक्वेशन था, ठीक है, जैसे कि x square minus nine equal to zero हम एग्जाम्पल के लिए लिए हुए थे, है ना। और इसमें हम ये मान के चल रहे थे कि इसका सॉल्यूशन हमको नहीं पता है कि x equal to plus minus three है, ये सबको पता है, लेकिन हम ये मान के चल रहे हैं कि हम लोग को नहीं पता। तो हम लोग क्या किया, इनिशियल गेस लिए थे कुछ, ठीक है, इनिशियल गेस शायद पांच लिए थे हम, है ना, इनिशियल गेस लिए फाइव, और फिर उसके बाद नेक्स्ट गेस एक प्रॉपर स्टेप से निकाल लिए थे हम लोग, है ना। तो नेक्स्ट गेस का जो फॉर्मूला आया था, एक्स वन जो आया था वो क्या था, x naught minus f x naught Divided by F dash X naught, ये था नेक्स्ट गेस का, करेक्ट है। तो सेम इसमें क्या करेंगे, जब आप यहाँ पे पुट करेंगे ना तो नेक्स्ट गेस यहाँ पे आ गया था 3.4, है कि नहीं। फिर उसके बाद नेक्स्ट गेस अगर देखें हम लोग, तो अगर मान लो x2 अगर देखें तो x1 minus यहाँ पे x2 equal to क्या था, x2 equal to F x one divided by F dash x one, है ना, x one minus F x one divided by X F dash x one, correct है। तो आप अगर यहाँ पे नोटिस करें, इसको अगर हम लोग सॉल्व किए थे तो ये 3 के आसपास आ गया था, है ना। तो मतलब आइटरेशन यही होता है कि इनिशियल गेस आप कुछ करते हैं, कोई फॉर्मूला लगाते हैं आप, डिपेंडिंग अपॉन कौन सा, मतलब गॉस सीडल में अलग फॉर्मूला लगेगा, न्यूटन रैप्सन में अलग फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट गेस आते जाता है और कुछ आइटरेशन के बाद, आइटरेशन मतलब ये जो कर रहे हैं इसी को आइटरेशन बोलते हैं हम लोग, है ना। तो कुछ आइटरेशन के बाद हमारा जो एग्जैक्ट आंसर है उसके आसपास आ जाएगा, ठीक है। तो ये मेथड ऑफ एनालिसिस होता है, है ना। तो ये जो देखें हम लोग न्यूटन रैप्सन वाला एक आइटरेशन का मेथड देखें, जो आपको समझाने के लिए बस हम आपको बताएँ। अब हम लोग जो है ना स्टार्ट करते हैं। ये मत समझो कि न्यूटन रैप्सन आइटरेटिव मेथड हम आपको पावर सिस्टम में, लोड फ्लो में हम बता चुके हैं, ये नहीं है। ये मैथमेटिक्स का आइटरेशन का डेफिनेशन हम आपको दिए, ठीक है। क्या होता है, इनिशियल गेस आप कुछ लेते हैं, फिर उसके बाद बार बार बोल रहे हैं इनिशियल गेस करते हैं और फिर उसके बाद एक मेथड लगा के नेक्स्ट गेस आ जाता है हमारे पास, ठीक है। तो अब इसी में हम लोग देखते हैं, पहले गॉस सीडल देखेंगे, फिर न्यूटन रैप्सन आइटरेशन मेथड देखेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं गॉस सीडल मेथड, ठीक है। Gauss Seidel method, Gauss Seidel method for load flow analysis, for load flow analysis L F A, ठीक है। फॉर लोड फ्लो एनालिसिस क्या होता है ये देखना। देखो कुछ कुछ चीज आपको जानना पड़ेगा, कुछ कुछ चीज समझना पड़ेगा। आई आई जो था पिछले लेक्चर में हम आपको बता चुके हैं, k equal to one to N था, वाई आई के वी के था, है कि नहीं। के क्या था, के वेरिएबल था, एन क्या था, टोटल नंबर ऑफ बसेस था। स्टूडेंट को इस समय प्रॉब्लम होती, के क्या था, variable, starting from the first bus K vary करते करते अप टू एन बस तक जाएगा जैसे जा रहा है। आई क्या है, जिस बस को हम लोग कंसीडर कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ये है। फिर उसके बाद यहाँ पे हम लोग ये देखे थे कि एस आई जो आया था, S I conjugate apparent power at bus I, apparent power at bus I, ये क्या था, P I minus J Q I था, P I minus J Q I था, ठीक है। S I apparent power is equal to P I plus J Q I, और एस आई कंजुगेट करेंगे तो P I minus J Q I, ये सब पहले हम बता चुके हैं पिछले लेक्चर में। तो this is equal to V I conjugate into I I आया था, है ना, यही था। एस आई रहता तो P I plus J Q होता, एस आई कंजुगेट है तो P I minus J Q, S I रहता तो V I I I conjugate रहता, लेकिन एस आई कंजुगेट है तो V I conjugate I I आ गया, है ना। तो ये जो आया था हमारे पास, ठीक है, ये जो आया था हमारे पास, ये सिंपल सा ये क्या था, ये सिंपली सी, सिंपली अगर हम लोग देखें तो ये एक तो इसको आप याद रखिएगा, इतना इतना तो आप याद रखिएगा, ठीक है। तो अब अगर यहाँ पे देखें, अब यहाँ पे देखें तो आई आई जो आया यहाँ पे, गॉस सीडल हम बता रहे हैं, आई आई जो आएगा यहाँ पे वो कितना, आई मतलब current injection at bus I, ये है आईथ बस और ये current injection at bus I है, है ना, आई आई। एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको समझ में आएगा अच्छे से। तो आई आई यहाँ पे क्या होगा, आई आई यहाँ पे क्या होगा, तो P I minus J Q I divided by V I conjugate होगा। P I minus J Q I divided by V I conjugate होगा, है ना। तो आई आई ये आ गया। अब आई आई को अगर आप, अ, एक्सटेंड करें, जैसा कि हम आपको बता चुके हैं यहाँ पे, ठीक है, तो ये क्या हो गया, गॉस सीडल खत्म हो गया, इतना ही है, इसी में लोगों को डर लगता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, k equal to one to N Y I K V K, k equal to one to N Y I K V K, correct है। बस इसको एक्सपेंड करना है, हो गया गॉस सीडल खत्म हो गया, है ना। तो देखना आप यहाँ पे कि P I minus J Q I divided by V I conjugate is equal to Y I one V one plus Y I two V two plus ऐसे करके Y I I V I plus ऐसे करके Y I N V N हम लोग कर सकते हैं। ये कैसे कर रहे हैं, तो जस्ट हम लोग क्या कर रहे हैं ना, इसको एक्सपेंड कर दे रहे हैं ना, इसको जो है ना, इसको एक्सपेंड कर दे, कर दे रहे हैं। के का वैल्यू वन टू एन फ्लोर, मतलब, अ, वन टू एन यहाँ पे है के का वैल्यू, तो वन टू एन पुट करके देखेंगे ना तो ये ऐसा हो जाएगा, करेक्ट है। फिर अगर आप यहाँ पे देखेंगे इसको, इसमें टेक्निक लगाएँगे हम लोग, है ना। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसको ऐसे तो लिख सकते हैं ना हम लोग, Y I K V K, K is equal to one to N, है ना, और इसको आप बाहर ले लो, Y I I V I को आप बाहर ले लो, ठीक है, Y I I V I को हम बाहर ले लिए और बाकी को हम अंदर रख लिए यहाँ पे, ठीक है। और k is not equal to I होगा, क्योंकि k equal to I क्यों नहीं होगा, क्योंकि I वाले टर्म को हम लोग यहाँ पे बाहर कर लिए है ना, समझ रहे हो मेरी बात, है ना। इससे आसान और क्या तुम उम्मीद करते हो पावर सिस्टम में, इतना इजी है ना पावर सिस्टम, है ना। बस आपको एक है ना डॉट्स को कनेक्ट करना है, ठीक है, एक एक चीज को देखना है। तो वही कोशिश कर रहे हैं कि आपको एक एक चीज समझ में आ जाए। ऑल दो ये क्रैश कोर्स है, लेकिन GATE ACADEMY का क्रैश कोर्स है, समझो इस बात को। तो अब अगर यहाँ पे देखेंगे हम लोग तो वाई आई आई अगर देखें, सॉरी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक फ-, इस चीज को हम फिर से लिख ले रहे हैं, तो इसको अगर देखोगे तो, अ, वाई आई के Y I K V K, k is equal to 1 to n and k should not be equal to I plus y I I V I is equal to हमारे पास क्या आया, ये जो टर्म है वो क्या आया हमारे पास, हमारे पास सिंपली ये है P I minus J Q I, P I minus J Q I divided by V I conjugate, divided by V I conjugate, correct है। मतलब यहाँ पे ये हुआ, देखो वी आई अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो वी आई यहाँ से क्या होगा, बस हो गया, गॉस सीडल खत्म हो गया यहाँ पे। तो वी आई यहाँ पे देखेंगे तो क्या होगा, इसी को सॉल्व करना है हम लोगों को ना, इसी को सॉल्व करना है, ठीक है। तो वी आई यहाँ पे क्या होगा, P I minus J Q I divided by V I conjugate तो है ही, P I minus J Q I divided by V I conjugate तो है ही, minus K equal to 1 to N, K should not be equal to I, Y I K V K आ गया यहाँ पे, है कि नहीं। और Y I I V I था, तो अगर इसको हम देखें वी आई हम लोग को कैलकुलेट करना है तो ये यहाँ पे कितना रहेगा, 1 बाय वाई आई आई। यही हो गया गॉस सीडल आइटरेटिव स्टेप, समझ रहे हो मेरी बात। और इसी को लेके तुम लोग परेशान थे कि यार लोड फ्लो एनालिसिस बहुत टफ होता है, है ना। तो यही है गॉस सीडल आइटरेटिव स्टेप। अब ये कैसे है, कैसे यूज करेंगे, क्या करेंगे, ये चीज आपको समझना चाहिए, है ना। ये तो फॉर्मूला डिराइव हो गया गॉस सीडल का, ये तो फॉर्मूला आप समझ गए, है ना। अब इसका यूज कैसे करेंगे ये आपको समझना इंपॉर्टेंट है। तो जब एग्जाम्पल देखेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा, एग्जाम्पल देखना जरूरी है इसमें, समझ लो मेरी बात। अब अगर देखें इसमें, अब यहाँ पे बात ये आती है ना कि कैसे यूज करेंगे। तो देखो अगर आपको जो आइटरेशन, बेसिक आइटरेशन हम आपको बताए थे अभी जस्ट क्लास स्टार्ट हो, स्टार्ट होते टाइम, तो बेसिक आइटरेशन क्या हम बताए हुए थे, जो x1 one equal to क्या था, x naught minus f x naught divided by f dash x naught, ये था ना, ये बेसिक आइटरेशन था, है ना। तो देखो राइट हैंड साइड में ये इनिशियल गेस है, x not initial guess है, तो उसके बाद ये नेक्स्ट गेस x1 आया था, है ना, इनिशियल गेस x not है तो नेक्स्ट गेस x1 आया था, ठीक है। फिर अगर मान लो यहाँ पे x2 हम लोग करें तो ये x1 minus f x one divided by f dash x one. तो राइट साइड में अगर राइट साइड में देखो इनिशियल गेस है, फिर नेक्स्ट गेस, फिर ये गेस, तो उसके बाद नेक्स्ट गेस, सेकेंड गेस, तो जो इसके राइट इधर रहेगा ना उसमें इनिशियल गेस हम लोग को लेना है, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग ये नेक्स्ट गेस आते जाएगा, है ना, जैसा कि हम लोग देख चुके हैं जो बेसिक आइटरेशन मेथड है उसमें। तो सेम यहां पे भी हम लोग को करना है, सेम हम लोग को यहां पे भी करना है कि सेम हम लोग यहाँ पे भी करें तो कैसे यहाँ पे करेंगे, क्या होगा। तो ये जो है ना वी आई कंजुगेट है ना, वी आई, इसको आप इनिशियल गेस अगर लें, अगर ये मान लो इनिशियल गेस लें तो ये क्या रहेगा, ये फर्स्ट गेस आ जाएगा, समझ लो मेरी बात, इनिशियल गेस जैसे उस एग्जांपल में x naught equal to five लिए हुए थे हम लोग, है ना, तो इसमें कुछ initial guess one angle zero degree लेंगे तो फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, वी ये फर्स्ट गेस आ जाएगा। फिर उसके बाद अगर ये मान लो फर्स्ट यहाँ पे आया, फिर अगर यहाँ पे फर्स्ट अगर रखें, फिर यहाँ पे अगर फर्स्ट रखें तो ये यहाँ पे सेकेंड गेस आ जाएगा। ऐसे ही करते जाना है, ठीक है। अगर एग्जांपल लेंगे तो समझ में आएगा। सिमिलरली अगर यहाँ पे आर्थ गेस अगर हम लोग देखें, सिमिलरली यहाँ पे अगर आर्थ गेस देखें तो ये यहाँ पे कितना रहेगा, आर प्लस वन गेस, है ना। और यही करना है, है कि नहीं? तो समझ गए गेस कैसे करते हैं। गेस आप यहाँ पे फिर मतलब जो भी है ना, आप यहाँ पे जैसे वी आई को आप सपोज करो one angle zero degree put किया, इनिशियल गेस, लेट वी आई को हम लोग जो है ना one angle zero degree put किए, आप इसको यहाँ पे पुट करेंगे, पी आई क्यू आई सब गिवन होगा, ये सब चीज गिवन होगा, ठीक है। फिर उसके बाद आप यहाँ पे आपको नेक्स्ट गेस अपने आप आ जाएगा, ठीक है, नेक्स्ट गेस अपने आप आ जाएगा। उसके बाद फिर से अगर करना है तो फिर से आप यहाँ पे पुट करो, फिर नेक्स्ट गेस अपने आप आ जाएगा, ठीक है। आप समझ रहे हो मेरी बात, एग्जाम्पल देखो समझ में आएगा। तो ये है गॉस सीडल आइटरेटिव स्टेप, ये है गॉस सीडल आइटरेटिव स्टेप। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे वी आई वोल्टेज तो आ गया है कि नहीं, वोल्टेज तो आ गया, वोल्टेज तो यहाँ पे आ जाएगा। वोल्टेज ऑब्वियसली रियल और इमेजिनरी पार्ट वाला चीज है, तो इसका मतलब यहाँ पे मैग्नीट्यूड और एंगल भी आएगा वी आई का, है ना। तो वी और डेल तो आ जाएगा हमारे पास इस आ, जो है ना, जो हमारे पास जो इक्वेशन है ना, इसका यूज करके। पी और क्यू कैसे आएगा, सपोज करो किसी बस का जो है ना, जैसे आप सपोज करो स्लैक बस है, उसका पावर हमको निकालना है पी और क्यू, अब वो कैसे आएगा, तो पी और क्यू के लिए भी हम आपको बताए हुए हैं पिछले ही लेक्चर में, मतलब एक्टिव पावर और रिएक्टिव पावर हम लोग कैसे निकालते हैं, क्या फॉर्मूला होता है कॉम्प्लेक्स वाला, वो भी हम आपको बताए हुए हैं, हम एक सेकंड में आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे पी आई जो आया हुआ था, k equal to one to N V I V K Y I K, ठीक है, कॉस और cos theta I K plus del K minus del I आया था, ये पी आया था। हम लोग इसमें वैल्यू पुट करेंगे, टेंशन मत, थोड़ा सा लंबा जाता है कैलकुलेशन, इसी वजह से तो गेट में नहीं आता, ठीक है, थोड़ा सा लंबा जाता है कैलकुलेशन, लेकिन रहता बहुत इजी है, ठीक है। सिमिलरली क्यू आई अगर हम लोग को निकालना होगा, है ना, क्यू आई निकालना होगा, ठीक है, ये सपोज करो पी और क्यू है, ये एक्टिव पावर है, ये रिएक्टिव पावर है ना। अगर आयथ बस का अगर पावर निकालना होगा तो हम लोग ऐसे पुट करेंगे, के वेरिएबल है, K from one to N, number of bus पे डिपेंड करेगा, के वन टू एन, ठीक है। और आई क्या है, जिस बस को हम लोग कंसीडर कर रहे हैं वो है, ठीक है। फिर उसके बाद माइनस क्यू आई क्या था, ये भी उम्मीद है कि आपको याद होगा, सेम इसमें साइन कर लेना है, तो वी आई वी के Y I K sine theta I K plus del K minus del I, ये साइन में आ गया, ठीक है। तो P और Q हम लोग को ऐसे आ जाएगा और V और डेल हम, हम लोग को ऐसे आ जाएगा, इसी क्वेश्चन से आ जाएगा। तो बस यही चीज, ये चार चीज में से दो चीज तो हमको पता करना है, है कि नहीं, इतना आसान है। अब देखो यहाँ पे एग्जांपल देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। एक इंपॉर्टेंट चीज याद कर लो, एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे नोटिस कर लो, जिससे कि साइज ऑफ जैकोबियन में आपको हेल्प होगा। साइज ऑफ जैकोबियन बहुत इंपॉर्टेंट है गेट के लिए, है ना, तो उसमें हेल्प होगा। यहाँ पे देखो आइट्रेशन क्या होता है। आइट्रेशन ये होता है कि आप इनिशियल गेस कुछ लेते हैं अपने तरफ से, ठीक है, और फिर किसी फिक्स्ड फॉर्मूला पे पुट करके नेक्स्ट गेस आप निकालते हैं। जैसे कि इनिशियल गेस लेंगे, इस फॉर्मूला पे पुट करके नेक्स्ट गेस आ जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपको आइट्रेशन दिख रहा है। क्या पी और क्यू में आपको आइट्रेशन दिख रहा है? पी और क्यू में तो ऐसा नहीं है ना कि इसमें कुछ इनिशियल वैल्यू लेते हैं, है ना। तो P और Q को, अ, बाय यूजिंग फॉर्मूला हम लोग डिराइव करते हैं। Formula by using this formula हम लोग जब यहां से वी आई और डेल आई सब आ जाएगा ना, तो उसी V और डेल सबको यहां पे पुट करेंगे तो पावर आ जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? मतलब iteration is used for V and del only. याद रखना, iteration is used for V and del only. Iteration मतलब इनिशियल गेस लेते हो और फिर नेक्स्ट गेस आता है। पी और क्यू में ऐसा थोड़ी ना है कि इनिशियल गेस पावर का कुछ ले रहे हैं, इनिशियल गेस रिएक्टिव पावर का कुछ ले रहे हैं, ऐसा नहीं करते हम लोग। ये है आइटरेटिव स्टेप और ये डायरेक्ट फॉर्मूला पे पुट करके आंसर आ जाएगा, है ना। इसमें ऐसा नहीं है कि इनिशियल गेस हम लोग कुछ ले रहे हैं, पावर का इनिशियल वैल्यू ले रहे हैं कुछ वन मेगावाट, ऐसे नहीं करते हम लोग, ठीक है। याद रखना ये चीज हम बार बार बोल रहे हैं। मतलब क्या है कि इसको आइटरेटिव स्टेप बोलते हैं, ये है आइटरेटिव स्टेप और ये जस्ट आप फॉर्मूला पुट करो आंसर आ जाएगा। तो ये आइटरेटिव स्टेप नहीं है, है ना, ये जस्ट कैलकुलेशन है, नॉर्मल सा वैल्यू पुट करो आंसर आ गया, ठीक है। तो इसमें कोई गेस वेस नहीं ले रहे हम लोग, पी और क्यू का इनिशियल गेस सब कुछ नहीं ले रहे हम लोग, है ना। तो मतलब नोट आप ये कर लो कि for iteration in load flow analysis only V and del are considered, है ना। For iteration in load flow analysis only V and del are considered. ये काम आएगा आपको साइज ऑफ जैकोबियन में, जब न्यूटन रैप्सन पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मतलब आइटरेशन के लिए only V and del are variable, ठीक है। आइटरेशन के लिए only V and del are variable, इस चीज को लिख लेना। फॉर आइटरेशन बोल रहे हैं, फॉर आइटरेशन, ठीक है। तो याद रखना काम आएगा उसमें। तो अब देखो कुछ एग्जाम्पल इसमें, कुछ एग्जाम्पल क्या, एक एग्जाम्पल आप देखिए जिससे आपको पूरा क्लियर कट आइडिया लग जाएगा आपको इसमें, है ना। तो देखो कैसे होगा, क्या होगा, तैयार रहो कॉपी पेन के साथ आप लोग बैठिएगा। ऐसा नहीं कि टीवी की तरह खोल लिए और लेट गए विष्णु भगवान के पोज में और पढ़ाई कर रहे हैं, ऐसे नहीं, बैठ के पढ़ाई करना अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। पावर सिस्टम एनालिसिस है ना ये। अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे देखिए एक एग्जाम्पल है ना, example on load flow analysis on मतलब क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, गॉस सीडल मेथड, ठीक है। एग्जाम्पल सपोज करो टू बस सिस्टम हम ले रहे हैं, ज्यादा नहीं ले रहे हैं, टू बस सिस्टम ले रहे हैं, ठीक है, टू बस सिस्टम। तो, अ, ये है स्लैक बस, सपोज करो वन एंगल जीरो डिग्री करके कुछ है, यहाँ पे स्लैक बस है तो वोल्टेज और एंगल तो गिवन नहीं होगा ना, वोल्टेज और एंगल तो कुछ गिवन नहीं होगा। वन पॉइंट जीरो पॉइंट कुछ ले रहे हैं, वन पॉइंट मान लो इसको थ्री डिग्री है, सपोज करो ऐसा वन पॉइंट थ्री डिग्री है ना, तो वी वन डेल वन यहाँ पे आ गया, वी वन डेल वन यहाँ पे वन एंगल, अ, थ्री डिग्री। यहाँ पे आपको समझ, पहले हमको ये बनाने दो फिर हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। पी टू क्यू टू है ना, ये सपोज करो लोड बस है, ये सपोज करिए स्लैक बस है, ठीक है। इन दोनों के बीच में कनेक्शन है तो ऑब्वियसली वाई बस भी होगा। वाई बस देख रहे हो वहां, यहाँ पे वन बाय वाई आई आई है, तो वाई बस तो निकालना बहुत जरूरी है। सबसे पहला ही स्टेप होगा वाई बस निकालना हमारे पास, ठीक है। सबसे पहला स्टेप वाई बस, तो Y, uh, one one, Y one two, Y two one, Y two two हम लोग करेंगे। सबसे पहला स्टेप होगा वाई बस निकालना, याद रखना ये चीज। अब उसके बाद देखो ये वोल्टेज हम लोग को पता करना है, वी टू डेल टू हम लोग को पता करना है, है कि नहीं। लोड बस पे देखो यहाँ पे अननोन क्या क्या है वो चीज हम आपको बता रहे हैं। लोड बस पे हमको क्या क्या पता करना है, वी टू डेल टू पता करना है, है कि नहीं। और स्लैक बस पे हमको क्या क्या पता करना है, पी वन क्यू वन पता करना हम लोगों को, है कि नहीं। तो मतलब लोड बस पे we to D two unknown है और इस पे P one Q one unknown है, ठीक है, P one Q one unknown है। तो by using Gauss Seidel method हम लोगों को यही सब चीज यहाँ पे पता करना है। इसी टाइप का न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी रहेगा गेट में, तो न्यूमेरिकल इस पे नहीं पूछेगा क्योंकि इसका सॉल्यूशन जो है ना तीन चार पेज में जाता है ना, तो वो कोई जरूरी नहीं है कि आपसे पूछा जाए। अब अगर देखें तो हाँ, लेकिन छोटा छोटा कॉन्सेप्ट पूछ देगा इसमें, छोटा छोटा कॉन्सेप्ट पूछ देगा, जैसे आइटरेशन के हम बत-, के लिए बताया आपको कि वेरिएबल कौन सा लेते हैं हम लोग, ठीक है, ये सब चीज। अब अगर आप यहाँ पे देखिए कि सबसे पहले वी टू डेल टू अगर हमको निकालना है तो गॉस सीडल का फॉर्मूला पहले हम लोग लिखेंगे। वाई बस ऑलरेडी हम गिवन है, यहाँ पे ऑलरेडी हम दे चुके हैं, अगर नहीं गिवन होगा तो आपको सबसे पहला स्टेप होगा वाई बस ही निकालना, ठीक है। तो अब अगर देखें तो, अ, V I R plus one जो था, जो कि गॉस सीडल का इटरेटिव स्टेप है, वो क्या था, one by Y I I P I minus J Q I, P I minus J Q I divided by क्या था, वी आई कंजुगेट का, है ना, आर था iteration, minus Y I K V K, K is equal to one to N and K should not be equal to I, ऐसा था, है ना। तो अब देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इनिशियल गेस लेते हैं। सबसे पहला स्टेप क्या हम आपको बताए थे, the first step will be To take initial guess, ठीक है। अब इनिशियल गेस यहाँ पे क्या होगा, तो V two del two, V two del two है ना, तो आप इनिशियल गेस we to जो है ना, एंगल डेल टू है ना, इसको आप वन एंगल जीरो डिग्री ले लो, initial guess one angle zero degree ले लो, है ना। अगर इनिशियल गेस अगर क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है, है ना, तो वन एंगल जीरो डिग्री ही लेना। अगर क्वेश्चन में दिया है, जितना दिया वही लेना, है ना। लेकिन अगर क्वेश्चन में नहीं दिया रहता है तो हम लोग वन एंगल जीरो डिग्री ही लेते हैं इनिशियल गेस। इसको हम लोग बोलते हैं फ्लैट स्टार्ट, इसको हम लोग बोलते हैं फ्लैट स्टार्ट, ठीक है, दिस इज फ्लैट स्टार्ट। तो अब अगर यहाँ पे देखेंगे, पुट करो, वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो कुछ नहीं है यार, इनिशियल गेस ये है, तो नेक्स्ट गेस जो होगा, आई के जगह पे यहाँ पे क्या है, टू है। सेकेंड बस को हम लोग कंसीडर कर रहे हैं, सेकेंड बस को कंसीडर कर रहे हैं, तो आई के जगह पे यहाँ पे टू है, तो V two one next guess, ये initial V two, zero initial guess क्या है यहाँ पे, वन एंगल जीरो डिग्री है ना, तो ये यहाँ पे हम लोग पुट करेंगे, समझ रहे हो मेरी बात, वन एंगल जीरो डिग्री है तो ये यहाँ पे पुट करेंगे। तो one by Y I I है, तो आई के जगह पे क्या है, टू है, आई के जगह पे टू है, है ना, मतलब सेकंड बस को कंसीडर कर रहे हैं हम लोग, सेकंड बस पे वी और डेल हमको पता करना है, ठीक है, और आइटरेशन we और डेल के लिए लगता है सेकंड बस के लिए, तो one by Y two two आ जाएगा इंटू है ना P I minus J Q I, I के जगह पे टू, तो P two minus J Q two, और ये गिवन होगा, लोड बस है ना, तो लोड बस पे तो पी और क्यू तो गिवन है, तो P2 और Q2 गिवन होगा यहाँ पे, करेक्ट है। फिर उसके बाद वी आई कंजुगेट, तो इनिशियल केस हम लोग क्या ले चुके हैं, ये है ना वन एंगल जीरो, तो वन एंगल जीरो का कंजुगेट करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वन एंगल जीरो ही खैर ऐसे रख लो इसको, माइनस माइनस यहाँ पे देखें, देखेंगे अगर तो वाई टू के वी के, K is equal to one to two, but K should not be equal to two, है ना, K should not be equal to I, यहाँ पे देखिए K is not equal to I है, है ना। तो फिर अगर आप यहाँ पे इसको एक्सटेंड करें, बस हो गया, कुछ नहीं हो गया अब, है ना। तो जो V2 आएगा, V2 voltage at second bus, ठीक है, जो कि हम लोग को कैलकुलेट करना था, तो ये क्या आ जाएगा, one by Y two two P two minus J Q two, ये आ गया P two minus J Q two minus, एक मिनट ये थोड़ा ऊपर चला गया, ये हम ये P two minus J Q two, ठीक है, divided by one angle zero है तो कुछ जरूरत ही नहीं नेक्स्ट की, माइनस यहाँ पे देखो Y two one V one रहेगा, Y two one V one रहेगा यहाँ पे, है ना, Y two one V one रहेगा, समझ रहे हो मेरी बात? Y two one V one, V one मतलब पहले बस का वोल्टेज, स्लैक बस का वोल्टेज, ठीक है। तो अब यहाँ पे जब आपको नहीं लगता कि P2 का वैल्यू कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू रहेगा तो पुट करेंगे, Q2 का कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू रहेगा तो पुट करेंगे। सिमिलरली V1 का न्यूमेरिकल वैल्यू है, Y21 का न्यूमेरिकल वैल्यू है, कुछ रियल पार्ट है, कुछ इमेजिनरी पार्ट है। तो आपको नहीं लगता कि ये जो V2 आएगा कुछ उसका मैग्नीट्यूड आएगा और कुछ एंगल आएगा, है कि नहीं? तो कुछ मैग्नीट्यूड आएगा और कुछ एंगल आएगा, तो आ गया ये आपके पास एंगल, है ना। तो आ गया, गॉस सीडल का यही था काम, है ना, आइट्रेशन का यही काम था हमारे पास, ये वोल्टेज और एंगल आ गया सेकंड का। समझ रहे हो मेरी बात? ये फर्स्ट आइट्रेशन था। हो सकता है कि इसका नेक्स्ट आपको फिर से करना पड़े, तो कुछ नहीं करना है। अगर नेक्स्ट अगर फिर से करना पड़े, ये सब्जेक्टिव के लिए हम आपको बता रहे हैं, ऑब्जेक्टिव में ये सब पूछेगा ही नहीं, है ना। जो, अ, गेट का जो, अ, पेपर होगा ना उसमें ये सब पूछेगा ही नहीं, ट्रस्ट मी, है ना। लेकिन जो बेसिक बेसिक छोटा छोटा चीज है ना उसको समझने के लिए ये एग्जांपल आपको समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। अगर आपको मे बी जो होता है ना मन में लगता है ना कि गॉस सीडल बहुत टफ है, तो अगर आपको लगे कि नहीं समझ में आ रहा तो फिर से रिपीट करो, ठीक है, फिर से शुरुआत से देखो आप, समझना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां पे देखिए ये V2 आ गया। अब उसके बाद क्या अननोन था हमारे पास, अब हमारे, हमारे पास, अब हमारे पास क्या अननोन था, अब हमारे पास देखो V2 del two यहां से आ चुका है आइटरेशन स्टेप से। अब हम लोग को चाहिए P1 और Q1, ठीक है, P1 और Q1 हम लोग को चाहिए यहाँ पे। अब वो कैसे हम लोग निकालेंगे, तो ये चीज समझ चुके हैं, इसको हम मिटा सकते हैं ना। तो अब देखो P1 और Q1 हम लोग को पता करना है, तो वो देखते हैं कैसे करेंगे हम लोग। वन सेकेंड, P1 और Q1 हम लोग को देखना है। देखो यहाँ पे फॉर्मूला आपको याद होगा, उम्मीद हम यही करते हैं। PI जो था फिर से हम लिख रहे हैं, टेंशन नहीं लेने का, इतनी बार लिखते हैं ना फॉर्मूला हम कि बस तुम देखते रहो याद ही हो जाएगा, ठीक है। अ, भूलने के लिए मेहनत करना पड़ेगा आपको, है ना, लेकिन उतना मेहनत करना मत, ठीक है। K equal to one to N V I V K Y I K, अभी लिखे थे ना just, cos theta I K, theta I K क्या था, वाई आई के का जो एंगल है वो थीटा आई के था, ठीक है, प्लस डेल के, डेल के माइनस डेल आई, यही था, है कि नहीं। तो अब हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे P1 निकालना है, वन स्लैक बस का पावर, ठीक है। स्लैक बस पे तो हमको ये जो अगर स्लैक बस है तो स्लैक बस पे P1 और Q1 ही तो चाहिए ना, V और डेल तो गिवन है। लोड बस पे P और Q, P, P2 और Q2 तो गिवन है, तो V और डेल ही चाहिए ना। तो अब देखो यहाँ पे K इक्वल टू यहाँ पे कहां से कहां तक है, वन से टू तक। वी आई यहाँ पे क्या है, P1 हम लोग को निकालना है ना, वन आई के जगह पे अब यहाँ पे वन है फर्स्ट बस, ठीक है। तो V1 और VK और ये यहाँ पे Y1 K cos theta one K plus del K minus del one, del K minus del one, यही तो होगा ना, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, बस वैल्यू पुट किया हम लोग, है ना। आई के जगह पे वन है तो आई के जगह पे वन पुट किया हम लोग, आई के जगह पे वन है, वन है, ये आई नहीं है, वन है, ठीक है, वन है, आई के जगह पे वन पुट किए, के का वैल्यू वन से टू है क्योंकि two is total number of buses, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये क्या होगा, बस आप पुट करते जाओ, वी वन, के का वैल्यू वन पुट करेंगे तो V one into V one into Y one one, और ये कितना रहेगा cos theta one one plus del one minus del one, यही तो रहेगा ना। के का वैल्यू पहले वन पुट करेंगे हम लोग, फिर उसके बाद के का वैल्यू टू पुट करेंगे, फिर उसके बाद के का वैल्यू हम लोग टू पुट करेंगे, ठीक है। तो के का वैल्यू अगर टू पुट करें, वी वन वी टू है ना, Y one two cos theta one two, cos theta one two, क्योंकि अब यहां पे देखो के के जगह पे टू है तो इसलिए theta one two plus del two minus del one, है कि नहीं। तो बाकी सब चीज तो सब कुछ तो एट्रेशन से आप निकाल चुके हो, वी और डेल का वैल्यू तो एट्रेशन से हम लोग निकाल चुके हैं, बस इसमें यहाँ पे पुट करना हम लोगों को, ठीक है। तो फिर एक्टिव पावर P1 अगर हम लोग देखें तो P1 यहां से क्या आ जाएगा, Y one one V one square cos theta one one, ठीक है, plus V one V two Y one two cos theta one two plus del two minus del one, है ना। ये हमारे पास P1 आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। देखो देख रहे हैं ना, इसमें P power निकालने के लिए तो कोई इनिशियल गेस हम लोग नहीं कर रहे हैं ना, इनिशियल, इनिशियल गेस ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं V और डेल के लिए, है ना। तो इसलिए एट्रेशन के लिए V और डेल ही, मतलब V और डेल के लिए एट्रेशन निकालते हैं हम लोग, एट्रेशन लगाते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये P1 आ गया। सिमिलरली अगर हम लोग P मतलब माइनस क्यू वन देखें तो बस इसके जगह पे साइन कर देना हम लोगों को, ठीक है। तो ये कितना रहेगा, Y one one V one square sine theta one one, sine theta one one plus V one V two Y one two, है ना, sine theta one two plus del two minus del one, है ना। तो ये आ गया पी और क्यू, सारा अननोन आ गया ना, ये सब न्यूमेरिकल वैल्यू पुट करेंगे तो आ जाएगा इस पे, ठीक है। तो आप लोगों के पास यहाँ पे सारा अननोन आ गया, जो भी चाहिए था वो आ गया आपको, है ना। तो यही है लोड फ्लो एनालिसिस, यही है गॉस सीडल मेथड, है ना। गॉस सीडल मेथड का ये चीज होता है ना, ये चीज समझ में आ गया आप लोगों को, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। देखो ऐसा होता है कि गॉस सीडल सब ये देख रहे हैं कि इसमें जो है ना थोड़ा लंबा मेथड जाता है, ठीक है, मेथड थोड़ा लंबा होता है, आईईएस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तो आईईएस का जो, जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जो भी अगर, अगर सपोज करो तैयारी कर रहे हैं तो आईईएस का जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो आप लोग करिएगा, एक दो सब्जेक्टिव क्वेश्चन कर लो, पूरा कॉन्सेप्ट आप लोग का क्लियर हो जाएगा। आ, सही बता रहे हैं हम, है ना। तो पूरा सब कुछ देखिएगा आप लोग, सब्जेक्टिव क्वेश्चन सब देखना बहुत जरूरी है। तो आ, मतलब जैसे ऐसा है, ऐसा है यहाँ पे कि इसमें कुछ कुछ चीज और भी पूछा जाता है आप लोगों से, जैसे गॉस सीडल जो है ना, आ, क्या होता है, क्या सबसे फायदा क्या होता है इसका, तो समझना ये चीज। गॉस सीडल में ऐसा होता है ना कि मेमोरी रिक्वायरमेंट जो होता है वो कम होता है कंप्यूटर में, ठीक है। एक्चुअली ये लेस देन टेन बस जब रहे ना तभी हम लोग गॉस सीडल लगाते हैं। प्रैक्टिकल चीज हम आपको बता रहे हैं, जब लेस देन टेन बस सिस्टम रहे तो ही गॉस सीडल मेथड लगाते हैं हम लोग, ठीक है। और इसका जो क्या क्या फायदा होता है, एक बार न्यूटन रैप्सन भी पढ़ लेते हैं हम लोग, तो इसका भी फायदा, इसका भी जो, जो अच्छी अच्छी बातें होंगी इसकी गॉस सीडल की वो और न्यूटन रैप्सन का, दोनों का इकट्ठे हम लिखवा देंगे आपको, तो अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो गॉस सीडल का इटरेटिव स्टेप इतना ही था, है ना। सिमिलरली जैसे हम यहाँ पे एक लोड बस लिए हुए थे और एक स्लैक बस लिए हुए थे, है ना। सिमिलरली मान लो तीन चार जनरेटर है, तीन चार अगर मतलब मान लो बस है तो उसमें एक पीवी बस भी हो सकता है, है कि नहीं। तो अब पीवी बस के टाइम में जो क्यू का लिमिट है वो भी आप लोग नोटिस करिएगा, ठीक है। क्यू का लिमिट एक सर्टेन लिमिट के बीच में ही होना चाहिए, और अगर उस लिमिट से बाहर चला गया तो वो जो पीवी बस है लोड बस की तरह काम करेगा, जैसा कि हम पिछले लेक्चर में बता चुके हैं ना। तो बस अब हम लोग को देखना है Newton Raphson iteration step, Newton Raphson Raphson iterative step, है ना। अब हम लोग को ये देखना है। अब देखो न्यूटन रैप्सन मेथड, ठीक है, उसमें बहुत ज्यादा डिटेल में है ही नहीं, उसका मेन पर्पस रहेगा साइज ऑफ जैकोबियन निकालना, करेक्ट है। मेन क्वेश्चन वहीं से आएगा, वहीं से आता है। आप देखना गेट का सारा क्वेश्चन, तो उसको बहुत बेसिक तरीके से हम आपको सिखाएंगे, ठीक है, कैसे निकालते हैं साइज ऑफ जैकोबियन। तो उसके पहले थोड़ा बहुत तो देखना ही पड़ेगा ना, इनफैक्ट इतना देखेंगे कि जिससे आपका सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगर थोड़ा सा आप हेल्प मतलब न्यूमेरिकल क्वेश्चन करते हो, आईईएस का सब्जेक्टिव करते हो, तो उसके बाद सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं हम लोग Newton Raphson method, Newton Raphson method, Newton हर जगह है इंजीनियरिंग में। न्यूटन रैप्सन मेथड देखो क्या होता है न्यूटन रैप्सन मेथड। आप देखिए P और Q दो फॉर्मूला था, मतलब दो इक्वेशन था। P का इक्वेशन होता है एक एक्टिव पावर का इक्वेशन, दूसरा रिएक्टिव पावर का इक्वेशन, करेक्ट है। तो दो इक्वेशन है और दो ऐसा होता है, समझना बढ़िया से। आपको पता है P Q magnitude of V and del, है ना। P जो है ना डेल पे डिपेंड करेगा, Q जो है V पे डिपेंड करेगा, करेक्ट है। मतलब दो इक्वेशन है, दो अननोन है, है ना। तो इसके लिए न्यूटन रैप्सन हम लोग कैसे लगाते हैं वो देखो आप, है ना।
सबसे पहले देखो एग्जांपल मैथमेटिकली हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। सपोज करो पहला equation F one X one X two is equal to zero, first equation. Second equation जैसे P होता है ना, P पहला इक्वेशन, सिमिलरली सेकेंड Q, तो x one x to ये है, ये हमारे पास दो इक्वेशन है। अब इसमें भी हम लोग आइटरेशन है तो इनिशियल गेस दो इक्वेशन हो गया, तो आइटरेशन में क्या करेंगे हम लोग, इनिशियल गेस लेंगे कुछ और नेक्स्ट गेस किसी फॉर्मूला पे जो एक फिक्स्ड फॉर्मूला होगा उस पर करेंगे, वो फॉर्मूला भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। यहीं से जैकोबियन आएगा, है ना, यहीं से जैकोबियन आपको समझ में आएगा। तो देखो लेट इनिशियल गेस जो है ना, let initial guess, initial guess, initial guess suppose करो x one zero and x two zero है, ठीक है, दो वेरिएबल है, ठीक है, दो वेरिएबल है। आप इसको अगर थ्योरी में लिखना चाहते हो ना, न्यूटन रैप्सन फॉर दो vari two for two variables, Newton Raphson for two variables, Newton Raphson for two variables हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। तो लेट इनिशियल गेस हमारे पास यहाँ पे कितना है, let initial guess x x one naught x two naught है ना। नेक्स्ट गेस सपोज करो, नेक्स्ट गेस आप सपोज करो, नेक्स्ट गेस इनिशियल गेस जो है हम ये मान के चलते हैं कि ये इसका सॉल्यूशन नहीं है, इसमें अगर जरा सा इंक्रीमेंट कर दें या डिक्रीमेंट कर दें तो वो इसका सॉल्यूशन हो जाएगा, ये मान के चलते हैं हम लोग, है ना। तो next guess x one one क्या है, x one zero plus del x one zero, ठीक है। और एक्स टू वन क्या है, x two zero plus del x two zero, ये नेक्स्ट गेस, ठीक है। और ये मान के चलो कि ये अब इसका सॉल्यूशन है, सिंपल सा न्यूटन रैप्सन जैसा हम आपको बता चुके हैं प्रीवियसली, ठीक है। तो अब अगर देखें तो F one x one naught plus del x one naught, similarly x two naught plus del x two naught is equal to zero होगा, पहला। दूसरा F two x one naught plus del x one naught और x two naught plus del x two naught is equal to क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे भी जीरो होगा। समझ गए मेरी बात। अब इसके बाद देखिए क्या करेंगे हम लोग, अब इसको एक्सपेंड करो बाय यूजिंग टेलर सीरीज, ठीक है। तो टेलर सीरीज के हेल्प से अगर आप इसको एक्सपेंड करोगे तो F x one naught x two naught, इस पे एग्जांपल देखेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। Plus del F del x one naught into del F one by del x one, correct है, plus del x two naught del F two sorry F one by del x two equal to zero. आगे और भी टर्म आएगा, del x one naught square by two, del two F one by del two x one square, ऐसे करके और भी आते जाएगा, लेकिन वो हायर ऑर्डर टर्म रहेगा, तो हायर ऑर्डर टर्म को आप निग्लेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ऐसा हो गया। सिमिलरली एफ टू के साथ अगर देखें, एफ टू के साथ देखें तो F two x one naught x two naught Plus del x one del x one del F two by del x one plus del x two naught del F two by del x two, correct है। पहले पहला फंक्शन एफ वन, फिर दूसरा फंक्शन एफ टू, ठीक है। पहले एक्स वन के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, फिर एक्स टू के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, करेक्ट है। बस इसको मैट्रिक्स के फॉर्म में अगर हम लोग लिख लें, बस आ गया हमारे पास आंसर, हमारे पास सारा कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखो मैट्रिक्स के फॉर्म में हम लोग इसको कैसे लिखें, तो मैट्रिक्स के फॉर्म में लिखें अगर हम लोग तो इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, इसी चीज को, इसी दो इक्वेशन को, है ना, इसी दो इक्वेशन को ऐसे लिख सकते हैं, F one x one naught x two naught F two x one naught x two naught, ठीक है। प्लस यहां पे देखना, इसको आप और भी दूसरे तरीके से भी लिख सकते हो, प्लस आप इसको ऐसे लिख सकते हैं del F one by del x one, फिर del F one by del x two, फिर del F del F two by del x one, फिर del F two by del x two, ठीक है। और फिर यहाँ पे क्या है, एक्स वन नॉट और प्लस एक्स टू नॉट, ठीक है, ये हो गया। ऐसा होगा ना, कैसे होगा, इसी को del F one del x one के साथ, फिर del F two del x two के साथ, ऐसे ही होगा ना मल्टीप्लीकेशन, है ना। ये समझ में आ गया आप लोगों को, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, है ना। अब इसमें देखो नेक्स्ट, तो यहाँ पे ऐसा है, इसको आप देखो, ये जो आपको चीज दिख रहा है ना, ये जो आपको चीज दिख रहा है, ये वाला चीज, यही होता है जैकोबियन मैट्रिक्स। जैकोबियन मैट्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है ये, मैथ मैथ्स में भी पूछा जाता है आप लोगों से, ठीक है, और पावर सिस्टम में तो है ही, ठीक है। तो बेसिकली हम लोगों से क्या पूछा जाता है ना, साइज ऑफ जैकोबियन, तो वो देखेंगे हम लोग डिटेल में। अभी आप यहाँ पे देखिए, तो अब इसको आप कैसे लिख सकते हो, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं ना कि ये सपोज करो ये एफ फंक्शन है, है ना, ये एफ है, जो इनिशियल गेस लिए हुए थे वो पुट करके जो है ना एक्स वन नॉट है, एक्स टू नॉट है, ये चीज नोटिस करो आप, है ना। तो ये है एफ प्लस इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, जैकोबियन मैट्रिक्स है जे, और ये यहाँ पे क्या है डेल एक्स है इक्वल टू यहाँ पे कितना हो गया जीरो, है कि नहीं। ये है एफ, इसको जैकोबियन मैट्रिक्स को हम जे के साथ लिख रहे हैं, और ये है डेल एक्स, करेक्ट है। तो अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसको हम लोग कैसे, इस पे आते हैं, इस इक्वेशन पे अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, J del x is equal to क्या है, माइनस एफ, है कि नहीं। अब फिर उसके बाद जे इनवर्स से दोनों साइड मल्टीप्लाई करें हम लोग, ठीक है, जे इनवर्स से दोनों साइड मल्टीप्लाई करें हम लोग, जे इनवर्स से दोनों साइड मल्टीप्लाई करें हम लोग, तो जे इनवर्स और ये एफ आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो J inverse into J, J inverse into J identity matrix, ठीक है। तो del x is equal to यहाँ पे आ जाएगा del x is equal to minus J inverse F, ठीक है। तो ये है मतलब सॉरी न्यूटन रैप्सन, ये न्यूटन रैप्सन का इटरेटिव मेथड है। आप बोलेंगे कि सर इसको कैसे अप्लाई करेंगे, तो खाली फॉर्मूला फॉर्मूला हो गया है ना। तो देखो एक एग्जांपल देखेंगे, मैथमेटिकली एग्जांपल एक देखेंगे तो सब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, कैसे करते हैं अप्लाई। अब देखो यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे एक एग्जांपल देख लो, सब समझ में आ जाएगा। इसको रहने दो, यहाँ पे ऐसे रहने दे रहे हैं, साइड में हम एग्जांपल कर रहे हैं, ठीक है। देखो आप सपोज करो पहला जो एक क्वेश्चन लेते हैं हम लोग, सपोज करो F one X one X two जो है ना वो है two X one plus three X one is equal to five, two X one plus three X one is equal to five. Similarly second equation है F two X one X two है three X one plus four X two is equal to यहाँ पे कितना है सेवन, है ना, एक्स वन और ये एक्स टू है, है ना, three X one plus four X two is equal to seven. हम लोगों को अब यहाँ पे एक्स वन एक्स टू का वैल्यू निकालना है, ठीक है, by using Newton Raphson method, by using Newton Raphson method, ठीक है। तो अब यहाँ पे कैसे करेंगे हम लोग, हम आपको स्टेप बता रहे हैं, आप लोग खुद से भी कोशिश करना है इसको करने का। सबसे पहले सपोज करो लेट इनिशियल गेस हम लोग क्या ले लिए, कुछ भी ले लिए, लेट इनिशियल गेस कितना ले लें, 0.6, x one is equal to 0.6 and x two is equal to suppose करो 0.4, ऐसा ले लिया हम लोग इनिशियल गेस, ठीक है। अब नेक्स्ट गेस हम लोग कैसे निकालेंगे, तो देखो ये जो है डेल एक्स, ये आ जाएगा हमारे पास चेंज, ठीक है, डेल एक्स। तो नेक्स्ट गेस यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो अगर डेल एक्स नॉट हमको यहाँ से क्लियर हो गया, इस मैट्रिक्स से अगर हम लोग को डेल एक्स नॉट आ जाएगा, ये ये इनिशियल गेस है X one naught X two naught, तो इस मैट्रिक्स से तो डेल एक्स वन नॉट आ सकता है ना, कैसे आ सकता है भाई, तो देखो कैसे आ सकता है, F one X one naught X two naught, तो F one X one naught X two naught यहाँ पे पुट करेंगे तो कितना रहेगा, ये देखो नोटिस करना, ये पावर सिस्टम में जब ये करेंगे ना आप लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन तो उसमें काम आएगा। ये कितना रहेगा, two X one naught plus three X two naught minus five, है ना, इस वाले टर्म को भी इधर ले आएंगे, है ना, तो ये कितना रहेगा, अब वैल्यू पुट करेंगे आ जाएगा, आप यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे आ जाएगा यहाँ पे। Similarly F two X one naught X two naught अगर पुट करेंगे तो ये भी वैल्यू आ जाएगा three X one naught plus four X two naught minus seven, ये भी आ जाएगा वैल्यू, ये सब वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे ये भी आ जाएगा। फिर उसके बाद जैकोबियन हमको देखना है, है कि नहीं, जैकोबियन चाहिए। इसके बाद इसके बाद देख रहे हैं ना जैकोबियन, तो D F one by D X one, D F del F one by del X two, तो with respect to X one X two अगर हम लोग इसको डिफ्रेंशिएट कर लें तो ये यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखो del F one by del X one अगर यहाँ पे देखेंगे तो कितना है, टू है। Del F one by del X two अगर देखेंगे तो यहाँ पे कितना है, थ्री है। Similarly del F two by del x one अगर हम लोग देखेंगे तो कितना है यहाँ पे, थ्री है। फिर del F two by del x two अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे कितना है, फोर है, है ना। तो ये सब वैल्यू पुट कर दिए, सारा नोन हो गया है ना। तो इसका मतलब ऐसा है कि ये भी पता चल गया, ये भी पता है, ये भी पता है, तो फिर ये तो आ ही जाएगा। और जब डेल एक्स आ जाएगा, जब डेल एक्स आ जाएगा तो फिर नेक्स्ट गेस तो आ ही जाएगा ना। जब डेल एक्स आ जाएगा तो नेक्स्ट गेस क्या रहेगा, एक्स वन वन कितना रहेगा, x one naught plus del x one naught, है कि नहीं। तो आप अगर देखें तो नेक्स्ट गेस अब यहाँ से कितना रहेगा, तो नेक्स्ट गेस अगर एक्स वन वन देखें तो एक्स वन नॉट तो इनिशियल गेस था plus del x one naught, है ना, जो कि डेल एक्स वन नॉट हम लोग निकाल चुके हैं, निकाल मतलब निकाल आप लोग पता कर लेंगे, हम ये उम्मीद करते हैं। सिमिलरली एक्स टू वन यहाँ पे कितना रहेगा, तो एक्स वन नॉट मतलब x two naught plus del x two naught आ जाएगा, यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो आ जाएगा आंसर। समझ रहे हो मेरी बात? तो यही है न्यूटन रैप्सन, ऐसे ही करना है न्यूटन रैप्सन को, ठीक है। जब भी पावर का पी और क्यू का फॉर्मूला दिया रहेगा ना तो ऐसे ही करेंगे हम लोग, याद रखिएगा ये चीज इंपॉर्टेंट है। एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन कोई देख लेना, बुक से ही हुआ या फिर आईईएस का सब्जेक्टिव होगा, आईईएस का ही सब्जेक्टिव देखना वो ज्यादा बेटर होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। तो न्यूटन रैप्सन का बेसिक चीज यही है। अब यहां पे बात आती है size of Jacobian matrix. Size of Jacobian matrix वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से देखिएगा, साइज ऑफ जैकोबियन मैट्रिक्स, ठीक है, क्या होता है। देखो यहां पे अगर न्यूटन रैप्सन ही देखें, अगर न्यूटन रैप्सन ही मेथड देखें तो ये साइज ऑफ जैकोबियन तो यही है ना, ठीक है, जैकोबियन तो यही है, है ना, del F one by del x one, del F one by del x two, पहले फंक्शन को एक्स वन एक्स टू के रिस्पेक्ट में, फिर दूसरे फंक्शन को एक्स वन एक्स टू के रिस्पेक्ट में। सिमिलरली अगर एन होता, एन फंक्शन होता तो एन वेरिएबल भी होता, तो पहले फंक्शन को एन के रिस्पेक्ट में, मतलब एन वेरिएबल के रिस्पेक्ट में, दूसरे को एन वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करके ऐसे ही एन इंटू एन हो जाता, ठीक है। अब यहां पे समझो, यहां पे जो एग्जाम्पल हम लिए हुए थे इसमें दो वेरिएबल था, एक्स वन एक्स टू, ठीक है, एग्जाम्पल लिए हुए थे, इसमें दो वेरिएबल था x one x two, correct है। तो साइज ऑफ जैकोबियन यहां पे कितना है, टू इंटू टू है, टू इंटू टू है, समझ लो मेरी बात। दो variable F, F x one x two, F two x, x one x two, ठीक है, दो variable, size of Jacobian is two into two. Similarly for n variable size of Jacobian should be n into n. कैसे देखो यहां पे, है ना, देखो आप for two variable, for two variable, for two variable size of Jacobian अगर हम लोग यहां पे देखें for two variable size of Jacobian कितना था, टू इंटू टू, यहां पे देख चुके हैं हम लोग, है ना, जो एग्जांपल हम लिए ही उसको समझाने के लिए, ठीक है। तो फिर n variable, for n variable, for n variable size of Jacobian कितना होना चाहिए, सिंपल सी बात है, n into n into n होना चाहिए। साइज ऑफ जैकोबियन कितना होना चाहिए, एन इंटू एन होना चाहिए। समझ रहे हैं ये चीज। अब उसके बाद यहां पे देखो क्या होता है। अब यहां पे आपको देखना है कि क्या होता है, कितने टाइप का बस होता है, किस बस पे क्या क्या अननोन है, उससे कैसे हम लोग नंबर ऑफ वेरिएबल हम लोग डिसाइड करते हैं, वो समझना, ठीक है। सबसे पहले तो होता है कुछ कुछ बस के बारे में हम आपको इंफॉर्मेशन दे दें, जैसा हम पहले बता चुके हैं, लेकिन फिर से हम बता रहे हैं। पहला होता है लोड बस, ठीक है। लोड बस पे अननोन क्या क्या है, वी और डेल, जो अननोन है वही हम लिख रहे हैं, या चलो हम वो भी लिख, सब कुछ बता रहे हैं, ठीक है। लोड बस है तो लोड बस पे P और Q क्या है, गिवन है, और, अ, V और डेल हम लोग को निकालना है, तो ये अननोन है। सिमिलरली सब सेकेंड है, अ, जनरेटर बस, जनरेटर बस, ठीक है, जनरेटर बस, तो इस पे क्या क्या गिवन होता है, तो इस पे P और V given होता है, Q का भी लिमिट होता है, ठीक है, एक सर्टेन लिमिट के बीच में Q का भी लिमिट होता है। और हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि Q अगर उस लिमिट से बाहर आ गया, Q calculated, तो वो जो PV बस होगा PQ बस की तरह काम करेगा, हम पहले ही बता चुके हैं आपको, है ना। तो PV तो गिवन है, इसमें निकालना क्या क्या होता है हम लोगों को, अगर जनरेटर बस है तो हम लोग क्या कैसे क्या क्या निकालते हैं, Q और डेल हम लोग को पता करना होता है, ठीक है। सिमिलरली देखो, अब इसमें जनरेटर बस को ही थोड़ा सा इलेबोरेट हम लोग करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा इलेबोरेट हम लोग करते हैं। जनरेटर बस ही जो है ना, इसी में आप देखेंगे कि इसी को आप लोग जैसे देखो अलग-अलग नाम हो सकता है इसका, ठीक है, बहुत ज्यादा डिटेल में तो हम नहीं बता रहे हैं अभी, आपको क्वेश्चन एकदम पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, सब कुछ आप समझ जाओगे, अच्छे से समझो आप, ठीक है। पीवी बस, जनरेटर बस को हम लोग पीवी बस बोलते हैं, ठीक है, या वोल्टेज कंट्रोल्ड बस भी बोल सकते हैं, वोल्टेज कंट्रोल्ड बस भी बोल सकते हैं, वोल्टेज कंट्रोल्ड बस भी बोल सकते हैं, रिएक्टिव पावर सपोर्ट बस भी बोल सकते हैं, रिएक्टिव पावर, ये सारा बस मतलब जनरेटर बस के कैटेगरी में आ सकता है, ठीक है। रिएक्टिव पावर सपोर्ट बस भी बोल सकते हैं, ठीक है। Shunt, fixed shunt capacitor bus भी होता है क्वेश्चन में कहीं कहीं, तो वो टेंशन मत लेना, वो इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। वो भी चीज हम आपको लिख के दे रहे हैं कि फिक्स्ड शंट कैपेसिटर बस जो होगा ना, फिक्स्ड शंट कैपेसिटर बस, will not be considered as, will not be considered as, considered as PV bus or generator bus, will not be considered as PV bus as Q is fixed. Fixed, uh, जो शंट कैपेसिटर बस होता है ना, उसमें Q fixed होता है, तो as Q is fixed this bus will act as a PQ bus, this bus will act as a PQ bus, ठीक है, लोड बस, ठीक है, as Q is fixed, correct है। तो फिक्स्ड शंट कैपेसिटर बस को पीवी बस में हम नहीं लेंगे, है ना। तो इस पे एक एग्जांपल देखो आप, इस पे एक एग्जांपल देखो, इस पे आप एग्जांपल देख लीजिए आप लोग, है ना। हम आपको क्या बताया हुआ पिछले लेक्चर में, अगर स्लैक बस मेंशन्ड नहीं है तो one of the generator bus will act as a slack bus, ठीक है। अगर स्लैक बस क्वेश्चन में मेंशन्ड नहीं है then one of the generator bus will act as a slack bus, ठीक है। ये भी चीज देख लीजिए आप लोग, ये भी चीज देख लीजिए। If slack bus is not mentioned, slack bus is not mentioned separately, mentioned separately, then one of the generator bus will act as a slack bus. Then one of the generator bus, one of the generator bus will act as, will act as, one of the generator bus will act as a slack bus, as a slack bus, ठीक है। One of the generator bus will act as a slack bus. तो देखो इसमें एक एग्जांपल देखते हैं हम लोग, है ना, जो पीवी जनरेटर बस के बारे में आपको बताया ना, इस पे कुछ कुछ एग्जांपल हम लोग देखते हैं, ठीक है। देखो एग्जांपल देखो एक, in a power system suppose करो there are, there are 10 generator bus, 10 generator bus, 5 voltage controlled bus, 5 voltage controlled bus, है ना, 10 generator bus, 5 voltage control bus, 5 reactive power support bus, 5 reactive power support bus, 5 reactive power support bus and 5 fixed shunt capacitor bus, 5 fixed shunt capacitor bus, shunt capacitor, 5 fixed shunt capacitor bus, 5 fixed shunt capacitor bus, ठीक है। Then total number of PV buses are, then total number of PV buses are, ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। Then total number of, total number of PV, ये सब Size of Jacobian में काम आएगा ना, PV buses are, then total number of PV buses are क्या होना चाहिए। देखो अलग अलग नाम है, ठीक है। तो total number of PV buses क्या होना चाहिए? Total number of PV buses should be equal to, total number of PV buses should be equal to, यहाँ पे कितना होना चाहिए? दस जनरेटर बस है, लेकिन इसमें ये नोटिस करो स्लैक बस अलग से मेंशन नहीं किया हुआ है ना, तो जो दस जनरेटर बस है उसमें से एक स्लैक बस की तरह काम करेगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ जनरेटर बस हम लोग कितना कंसीडर करेंगे? टेन माइनस वन, वन तो स्लैक बस हो गया। फिर पांच वोल्टेज कंट्रोल बस है, तो पांच वोल्टेज कंट्रोल बस है, इसको भी तो हम लोग पीवी बस के ही कैटेगरी में रखते हैं ना। वोल्टेज कंट्रोल बस हुआ, रिएक्टिव पावर सपोर्ट बस हुआ, ये सब पीवी बस की कैटेगरी में आता है, करेक्ट है। Fixed shunt capacitor bus PV bus की कैटेगरी में नहीं आता है क्योंकि वहां पे क्यू फिक्स्ड है, तो इसलिए that bus will come into category of load bus, ठीक है। तो यहाँ पे टेन माइनस वन प्लस यहाँ पे five voltage control bus plus five reactive power support bus, five reactive power support bus और शंट कैपेसिटर बस तो ऐसे ही है, इसको तो हम लोग नहीं कंसीडर करेंगे इसमें। तो ये यहाँ पे कितना रहेगा? नाइनटीन रहेगा टोटल, समझ रहे हो मेरी बात? नाइनटीन रहेगा यहाँ पे टोटल। तो ये सब चीज आप लोग याद रखिएगा, इस, इन सब तरीके को याद रखिएगा। साइज ऑफ जैकोबियन में ये सब काम आएगा आपको, ठीक है। साइज ऑफ जैकोबियन में ये सब काम आएगा आपको, याद रखना ये चीज, सच बोल रहे हैं हम, सही बोल रहे हैं, ठीक है। तो जनरेटर बस पे क्या क्या अननोन था? जनरेटर बस पे अननोन था वी और डेल। पीवी बस पे क्या क्या अननोन है? जस्ट क्या क्या अननोन है? क्यू और डेल, ठीक है। और एक है स्लैक बस। स्लैक बस पे क्या क्या अननोन है, ठीक है। स्लैक बस पे क्या क्या गिवन है, क्या क्या अननोन है। तो स्लैक बस पे देखो पी और क्यू अननोन है, पी और क्यू अननोन है, और वी और डेल गिवन है, वी और डेल गिवन है, है ना। इतना समझ गए आप लोग। अब यहां पे आते हैं हम लोग पॉइंट पे, साइज ऑफ जैकोबियन पे, ठीक है। देखो ऐसा होता है ना, हम जैसा कि आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि जो एट्रेशन के लिए होता है ना, एट्रेशन के लिए वी और डेल जो होता है ना, एट्रेशन के लिए वी और डेल वेरिएबल होता है, ठीक है। एट्रेशन के लिए only V and del are variable, ठीक है। तो फॉर एट्रेशन, फॉर एट्रेशन ये लिख लेना, ये चीज, ये एकदम ट्रिक है, ये है ना, एक ट्रिक है। For iteration, for iteration magnitude of V and del are unknown, यही अननोन है बस। P और Q आइटरेशन के लिए अननोन नहीं है, P और Q आइटरेशन के लिए अननोन नहीं है, है ना। P और Q समझना ये चीज, आइटरेशन मतलब इनिशियल गेस कुछ लिए, फिर उसके बाद इनिशियल गेस लेने के बाद इनिशियल गेस लिए और फिर फॉर्मूला पे पुट करने के बाद नया आ गया, है ना। तो P और Q के केस में हम लोग ऐसा नहीं करते, जैसा कि हम एग्जांपल आपको बता चुके थे गॉस सीडल में भी, ठीक है। आप जो एट्रेशन से जो वैल्यू आया ना वो पुट करते हैं P और Q के फॉर्मूला में, समझ रहे हो मेरी बात। तो एट्रेशन तो हम लोग V और डेल के लिए लगाते हैं ना, तो एट्रेशन क्योंकि हम लोग V और डेल के लिए लगाते हैं तो बस आइट्रेशन के लिए वी और डेल ही अननोन है। अब आप देख चुके हैं for n unknown size of Jacobian कितना था, एन इंटू एन, है ना, दो वेरिएबल था तो size of Jacobian, Jacobian two into two था। तो for n variable size of Jacobian क्या हो जाएगा, n into n. For n variable, for n variable size of Jacobian कितना हो जाएगा, size of Jacobian for n variable size of Jacobian कितना हो जाएगा, n into n. For n variable size of Jacobian कितना हो जाएगा, एन इंटू एन। करेक्ट है ये चीज। तो अब यहां पे देखिए, अब आती है पूरी बात, ठीक है, तो समझना, अगर किसी सिस्टम में वन पी क्यू बस है, पी क्यू बस मतलब लोड बस है ना, सपोज करो वन पी क्यू बस है, तो इस पे टोटल नंबर ऑफ अननोन कितना होगा, टू होगा। अब अननोन कौन कौन सा, तो वी और डेल ही को ही अननोन मानेंगे हम लोग, वी और डेल को ही अननोन मानेंगे, जिसके लिए आइटरेशन लगाएंगे उसी को अननोन मानेंगे हम लोग, ठीक है। तो वन पी क्यू बस पे टू अननोन, ठीक है, तो size of Jacobian one P Q bus के लिए कितना होगा, टू इंटू टू। सिमिलरली अगर एन पी क्यू बस है, एन पी क्यू बस है तो अननोन कितना रहेगा, ये साइज ऑफ जैकोबियन है, ठीक है, साइज ऑफ जैकोबियन है। तो अगर वन पी क्यू बस है तो unknown is two and size of Jacobian is two into two. तो फॉर अगर एन पी क्यू बस है, एन पी क्यू बस है तो अननोन कितना रहेगा, two n and size of Jacobian कितना रहेगा, two n into two n. समझ गया ये चीज। एन बस, एन पी क्यू बस है, एन लोड बस है, तो साइज ऑफ जैकोबियन कितना होना चाहिए, two n into two n. फिर उसके बाद देखो किसी सिस्टम में आप सपोज करो कि, अ, वन पीवी बस है, वन पीवी बस है, ठीक है, पीवी बस है, वन पीवी बस है, तो वन पीवी बस के केस में क्या होगा, वन पीवी बस अगर देखेंगे तो अननोन क्या क्या होगा, पीवी बस मतलब वोल्टेज कंट्रोल बस है ना, जनरेटर बस, तो इसमें क्या क्या अननोन होता है, क्यू और डेल अननोन होता है, और आइटरेशन हम लोग बस वी और डेल के लिए लगाते हैं, तो यहाँ पे डेल ही बस एक अननोन बचा हुआ है ना, जिसके लिए आइटरेशन हम लोग लगाएंगे। तो यहाँ पे for one PV bus unknown is one, जिसके लिए आइटरेशन हम लगा सकते हैं, ये हम बोल रहे हैं बार बार, तो वन, तो यहाँ पे one into one, one into one होना चाहिए साइज ऑफ जैकोबियन। तो अगर एम पीवी बस है तो यहाँ पे साइज ऑफ जैकोबियन कितना होना चाहिए, एम पीवी बस के लिए एम अननोन, मतलब एक पीवी बस पे एक ही अननोन है डेल, जिसके लिए आइटरेशन लगाते हैं। ऐसे अननोन दो है, क्यू और डेल, लेकिन क्यू के लिए हम लोग आइटरेशन नहीं लगाते हैं, हम लोग डेल के लिए लगाते हैं ना, वी और डेल के लिए लगाते हैं, लेकिन वी तो यहाँ पे गिवन है, डेल ही अननोन है बस। तो वन पीवी बस के लिए one unknown and size of Jacobian is one into one. अब एम पीवी बस के लिए एम अननोन और size of Jacobian is M into M.
समझ गए ये चीज मेरी बात? ठीक है। अब यहां पे देखो हम आपसे कुछ कुछ पूछना चाह रहे हैं। सपोज करो किसी सिस्टम में एम पी क्यू बस है, load bus plus N P V bus है, एन पीवी बस है और वन स्लैक बस है, वन स्लैक बस है, ठीक है। अब यहां पे साइज ऑफ जैकोबियन क्या होना चाहिए, अब यहां पे साइज ऑफ जैकोबियन यहां पे क्या होना चाहिए, तो अब अगर साइज ऑफ जैकोबियन देखेंगे तो एम पी क्यू बस के लिए टोटल नंबर ऑफ अननोन कितना होना चाहिए, एम पी क्यू बस के लिए टोटल नंबर ऑफ अननोन कितना होना चाहिए, टू एम, है ना। एम पी वी, एक सेकेंड रुक जाओ, आप एक काम करो, एन पी क्यू बस है और एम पी वी बस है, ठीक है, एन पी क्यू बस है क्योंकि एन हम यहाँ पे ऊपर में ले चुके हैं ना, इसलिए एन है ना, एन पी क्यू बस है और एम जो है ना पीवी बस है, M P Q bus, sorry N P Q bus और एम पीवी बस। तो अब यहाँ पे देखो टू एन तो होना ही चाहिए, पी क्यू बस पे एन पी क्यू बस पे टू एन अननोन, क्योंकि एक बस, एक पी क्यू बस पे टू अननोन we और डेल है ना, तो two N plus M P V bus पे number of unknown, M P V bus पे नंबर ऑफ अननोन एम, जिसके लिए आइटरेशन लगाएंगे हम लोग, ठीक है। और वन स्लैक बस पे, स्लैक बस पे नंबर ऑफ अननोन तो रहता ही नहीं है क्योंकि वी और डेल तो ऑलरेडी गिवन है ना। अननोन मतलब पी और क्यू रहता है, लेकिन आइटरेशन हम लोग पी और क्यू के लिए नहीं लगाते हैं, आइटरेशन के लिए वी और डेल ही अननोन होगा, ठीक है। आइटरेशन के लिए वी और डेल ही अननोन होगा। तो आइटरेशन के लिए अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो स्लैक बस पे तो जीरो अननोन है, तो ये unknown total number of unknown is two N plus one, तो मतलब size of Jacobian two N plus M, two N plus M, two N plus M into two N plus M आ जाएगा, है कि नहीं? समझ गए मेरी बात आप? तो ऐसा ही है, इसी साइड टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछेगा। क्वेश्चन पूछने का एक और तरीका होता है ना, एक तो आप ये समझ गए होंगे तो क्वेश्चन तो आप कर ही लेंगे, है ना, सब कुछ। मतलब अगर जनरेटर बस में अगर स्लैक बस अलग से मेंशन नहीं है तो एक जनरेटर बस में स्लैक बस हो जाएगा, ठीक है, रिमेनिंग तो पीवी बस ही रहेगा। फिर उसके बाद आप ये भी समझ गए होंगे कि जब भी आ, मतलब जो है ना अननोन क्या होता है, अननोन होता है जो जिसके लिए आइटरेशन हम लोग लगा सकें, उसको हम लोग अननोन कंसीडर करते हैं for the, for the calculation of size bus, मतलब साइज ऑफ जैकोबियन बस, मतलब जैकोबियन मैट्रिक्स, ठीक है। तो इतना आप लोगों को समझ में आ गया। एक तरीका और होता है क्वेश्चन पूछने का, समझ रहे हो मेरी बात? उसमें क्या होता है ना कि टोटल नंबर ऑफ बस जो है ना, पहले ये मान के चल लो कि पूरा लोड बस है, ठीक है, फिर उसमें से ये फिर बाद में किए कि हाँ इतना, उसमें से इतना बस जो है ना पीवी बस है, इतना जनरेटर बस है, इतना ऐसे करके, है ना, जितना टोटल नंबर, जैसे हंड्रेड बस सिस्टम है ना, तो पहले क्वेश्चन में क्या दिया रहेगा कि इन्हें hundred bus power system, there are this this this, है ना, there are इतना, मतलब फाइव जनरेटर बस, टेन कुछ भी वोल्टेज कंट्रोल बस, ऐसे करके। तो फिर साइज ऑफ जैकोबियन हम लोग कैसे निकालते हैं, सेम तरीके से भी आप निकाल सकते थे, ऐसे भी आप लोग निकाल सकते हैं ना। एक सिंपल करके हम आपको कोशिश किए बताने की, तो इसको तो याद ही रखना, इसको तो याद ही रखना, और ये किसी को बताना मत आप लोग, ठीक है, किसी को बताना मत, तो ये चीज तो आप लोग याद ही रखना। अब एक देखो दूसरा तरीका होता है साइज ऑफ जैकोबियन का, ये तरीका तो ठीक है याद रखना, ये, ये बुक में जनरली इस टाइप से नहीं रहता है, ठीक है। तो अब देखो दूसरा तरीका, तो वो दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका क्या है वो देखो। सपोज करो जितना भी सिस्टम में है आ, मतलब बस, वो सारा का सारा लो, लोड बस है ना। Let all the buses in power systems are, power systems are load bus, ठीक है। इसमें से फिर हम लोग सेलेक्ट करते जाएँगे, माइनस करते जाएँगे, है ना। तो P है total number of buses, P है टोटल नंबर ऑफ बसेस। तो टोटल नंबर ऑफ अननोन अब यहां पे क्या होगा, अननोन यहां पे क्या हो जाएगा, टोटल नंबर ऑफ अननोन यहां पे कितना रहेगा, तो टू पी रहेगा यहां पे टोटल नंबर ऑफ अननोन, समझ गए। अब इसमें यह बाद में हमको पता चला कि इस पी, लोड बस में से एम जो है, एम वो पीवी बस है, है ना। अब हमको ये बाद में पता चला, out of this, out of this P P Q buses, P Q buses M R, M R PV buses, out of, out of, out of this P P Q buses M R PV buses, है ना। तो पहले तो हम पी कंसीडर कर लिए थे तो उसको तो लोड बस कंसीडर कर लिए थे, है ना। लेकिन जब लोड बस कंसीडर किए होंगे ना तो एक लोड बस पे दो अननोन ले लिए होंगे, है ना। लेकिन उसमें से एम जो है वो पीवी बस है, मतलब एम के लिए जो है ना हम लोग एक जो अगर सपोज करो एम बस है ना, तो उसके लिए एम तो एक्स्ट्रा ले लिए होंगे ना हम लोग, एम अननोन तो एक्स्ट्रा ले लिए होंगे ना हम लोग, क्योंकि एम है जनरेटर बस, लेकिन हम लोग पहले उसको कंसीडर किए हुए थे लोड बस। तो जनरेटर बस पे तो एक ही अननोन होता है जिसके लिए आइटरेशन लगाते हैं हम लोग, लेकिन लोड बस पे दो अननोन होता है, है ना। तो एम के लिए हम एम एक्स्ट्रा ले लिए होंगे अननोन, समझ रहे हो मेरी बात, क्योंकि ये तो बाद में पता चला कि हम लोग को एम जो है ना, एम जो है वो पीवी बसेस है, ठीक है। तो अब जो नंबर ऑफ अननोन रहेगा, नंबर ऑफ अननोन जो अब यहां पे बचेगा वो कितना रहेगा, number of unknown two P minus M रहेगा। समझ रहे हो मेरी बात? टू पी माइनस एम यहां पे हम क्यों किए, टू पी माइनस एम यहां पे हम लोग क्यों किए, क्योंकि एम को जो है ना पहले हम लोग लोड बस ही कंसीडर कर लिए हुए थे, लोड बस पे दो अननोन लेकिन पीवी बस पे एक अननोन, समझ लो, जिसके लिए आइटरेशन लगाते हैं ना। तो एम तो एक्स्ट्रा कंसीडर कर लिए होंगे ना पहले, तो उस एम को अब माइनस करेंगे जब हमको बाद में पता ही चल गया कि एम जो है ना पीवी बस है। अब यहां पे देखो इतना समझ में आ गया। अब उसके बाद आप ये देखो, अब आप उसके बाद ये देखिए कि जो इसमें से, अ, जो है ना पी पी क्यू बस था, लोड बस था, उसमें से एम पी वी बस है और एक स्लैक बस तो होना ही चाहिए, है कि नहीं। And, and out of, out of P P Q buses, मतलब P, P P Q buses, एक minute, out of P P Q buses M R, M R P V buses and one is slack bus, and one is slack bus, and, and one is slack bus, मतलब एक है स्लैक बस, स्लैक बस एक है, ठीक है, पी पी क्यू बस में से एक स्लैक बस हो गया, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे नंबर ऑफ अननोन कितना होना चाहिए, अब यहाँ पे नंबर ऑफ अननोन यहाँ पे कितना होना चाहिए, अब यहाँ पे नंबर ऑफ अननोन कितना होना चाहिए। देखो स्लैक बस को भी पहले हम लोग पी क्यू बस ही कंसीडर कर लिए हुए थे, है ना, तो इसका मतलब स्लैक बस पे तो, अ, जो है ना अननोन कुछ होता नहीं है, क्योंकि पी और क्यू अननोन होता है लेकिन उसके लिए अटेंशन हम लोग नहीं लगाते। तो स्लैक बस पे जो अननोन जब होता ही नहीं है, लेकिन उसको जब पी क्यू बस आप कंसीडर कर लिए होंगे तो दो तो अननोन कंसीडर कर लिए होंगे ना, क्योंकि पी क्यू बस में तो दो अननोन होता है। तो जब आपको पता है कि वो जो है ना वो स्लैक बस है जिसमें अननोन है ही नहीं, है ना, तो इसका मतलब दो अननोन इसमें हम एक्स्ट्रा कंसीडर कर लिए होंगे। तो ठीक है, तो two P minus M minus two हम लोग को करना पड़ेगा, two P minus M minus two हम लोग को करना पड़ेगा। मतलब साइज ऑफ जैकोबियन अब इस केस में कैसे रहेगा, तो इस केस में साइज ऑफ जैकोबियन यहाँ पे क्या रहेगा, साइज ऑफ जैकोबियन रहेगा two P minus M minus two into two P minus M minus two, ऐसा ही रहेगा, है ना। तो ये चीज याद रखिएगा, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सब कॉन्सेप्ट जो अभी हम आपको बताए हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये सब चीज आप लोगों से पूछा जाता है, गेट में हुआ, गेट के लिए तो साइज ऑफ जैकोबियन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गेट के लिए साइज ऑफ जैकोबियन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एग्जाम्पल करते हैं हम लोग, गेट का क्वेश्चन एक करते हैं तो आपको आइडिया लग जाएगा साइज ऑफ जैकोबियन पे, करेक्ट है। ये गेट 2016 का क्वेश्चन है, है ना, और साइज ऑफ जैकोबियन आपसे पूछ रहे हैं, 100 बसेस है इंक्लूडिंग 10 जनरेटर बस, ठीक है। तो समझो इस चीज को अच्छे से। ये देखो यहाँ पे हम आपको क्या बताएँ कि देखो टोटल नंबर ऑफ बसेस जो है वो पी क्यू बस आप सपोज कर लो, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ बसेस क्या होगा, लोड बस आप सपोज कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, 100 बस है उसमें से 10 जनरेटर बस है, ठीक है। तो इसका मतलब लोड बस यहाँ पे कितना होना चाहिए, नंबर ऑफ लोड बस यहाँ पे कितना होना चाहिए, 90, है कि नहीं? 100 बसेस है, उसमें 10 जनरेटर बस था, ठीक है। अब उसके बाद देखो इस क्वेश्चन में स्लैक बस के बारे में नहीं मेंशन किया है ना कि स्लैक बस कहाँ है, किसको लेना है, ठीक है। तो अगर कुछ ना मेंशन किया रहे then one of the generator bus will act as a slack bus, जो कि हम बता चुके हैं आपको, है ना। अगर कुछ ना मेंशन रहे, इस चीज को याद रखना, तो जनरेटर बस में से ही एक बस स्लैक बस की तरह काम करेगा। तो जनरेटर बस यहाँ पे कितना रहेगा, जनरेटर बस कितना रहेगा यहाँ पे 10 माइनस वन, one is for slack bus, 10 minus 1, तो मतलब जनरेटर बस यहाँ पे कितना रहेगा 9, है ना। तो अब यहाँ पे देखिए टोटल नंबर ऑफ अननोन कितना हो जाएगा। तो टोटल नंबर ऑफ अननोन देखें अगर हम लोग, तो टोटल नंबर ऑफ अननोन अगर हम लोग देखें तो total number of unknown is equal to 180, 90 PQ bus है, लोड बस है, तो एक लोड बस पे दो अननोन, तो 90 लोड बस पे 90 इंटू टू अननोन, तो 180 प्लस एक पीवी बस पे कितना अननोन, एक जनरेटर बस पे कितना अननोन, एक अननोन जिसके लिए आइटरेशन लगाते हैं हम लोग, है ना। तो 180 प्लस 9 इज इक्वल टू 189। तो साइज ऑफ जैकोबियन यहाँ पे क्या रहेगा, साइज ऑफ जैकोबियन यहाँ पे क्या रहेगा, तो size of Jacobian is equal to 189 into 189, ठीक है, 189 इंटू 189। तो, अ, ये जैकोबियन था और हेंस ये लोड फ्लो एनालिसिस था, ठीक है। तो, अ, हम लोग इसमें क्या देख चुके हैं, हम लोग, अ, इसमें गॉस सीडल मेथड भी देख चुके हैं, हम लोग इसमें न्यूटन रैप्सन मेथड भी देख चुके हैं, ठीक है। न्यूटन रैप्सन में साइज ऑफ जैकोबियन ही आप लोगों से पूछा जाएगा, वो भी हम लोग डिटेल में देख चुके हैं। लोड फ्लो एनालिसिस में हम लोग गॉस सीडल कैसे अप्लाई करते हैं ये भी देख चुके हैं हम लोग, है ना। और इसके प्रीवियस लेक्चर में तो बाकी सब सारा बेसिक हम लोग देख ही चुके हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये सब चीज समझ में आया, आया, आया होगा और ये भी उम्मीद है कि आपको ये एग्जाम में हेल्प करेगा, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में क्वेश्चन के साथ, इसके क्वेश्चन पे। तो, अ, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलते हैं, क्वेश्चन करेंगे हम लोग, ठीक है। तो, अ, थैंक यू वेरी मच, अच्छे से पढ़ाई करो, रिजल्ट आना चाहिए आप लोगों का।